Hello everyone, the question is solve x to the power root x equal to root under whole root under x to the power x। इसको सॉल्व करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए लेफ्ट साइड लिखा हुआ है x to the power में रूट एक्स, राइट साइड लिखा हुआ है x to the power x का अंडर रूट, मतलब x to the power x का हम लोग पावर कर सकते हैं वन बाई टू, रूट मतलब वन बाई टू। ओके, यहाँ पे होगा x to the power में रूट एक्स, यहाँ पे कितना लिख सकते हैं, अगर कोई नंबर पावर में है उसका फिर से पावर करते हैं तो दोनों पावर पावर इंटू होता है, मीन्स यहाँ x का पावर हो जाएगा x into one by two, ठीक है। तो यहाँ से देखिए x का पावर रूट एक्स है और यहाँ पे x का पावर है x by two, ठीक है, x by two. तो अब हम लोग क्या करेंगे, दोनों साइड बेस सेम है x, तो पावर भी सेम होगा, तो पावर जब सेम होगा तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा रूट एक्स और ये हो जाएगा x by two, ठीक है। अब अगर दोनों साइड स्क्वायरिंग करेंगे तो ये होगा x equal to x square by two, ठीक है। एक x कटेगा तो एक x कटेगा तो आ जाएगा one equal to x by two, means यहाँ पे देखिए यहाँ पे x का वैल्यू आ जाएगा टू, x का वैल्यू टू आ गया। अब चेक करना है ओरिजिनल क्वेश्चन में रख के कि x का वैल्यू टू सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं। x का वैल्यू टू रखेंगे तो two to the power root two, ठीक है, यहाँ आ जाएगा two to the power two, यहाँ वन बाई टू। अब यहाँ पे दोनों साइड स्क्वायरिंग करेंगे तो ये आ जाएगा x equal to x square by four, ठीक है। x कटेगा तो x कटेगा तो यहाँ से देखिए अब x का वैल्यू आ जाएगा फोर, जो हमें फाइंड करना था x का वैल्यू, तो x का वैल्यू फोर आ गया, यही हो गया आंसर। अब फोर रख के सेटिस्फाई करते हैं इसमें कि फोर सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं। ओके, तो देखिए लेफ्ट साइड रखते हैं फोर के पावर में रूट फोर, ये कितना आएगा फोर के पावर में टू, राइट साइड फोर के पावर में फोर और इसका अंडर रूट, ठीक है, तो ये होगा फोर के पावर में फोर, इसका power one by two, means यहाँ पे आ जाएगा फोर के पावर टू, दोनों साइड सेटिस्फाई कर रहा है ना, दोनों इक्वल है, तो ये तो x equal to जो फोर है ये सेटिस्फाई होगा, तो यहाँ आंसर हो जाएगा x equal to four. Clear.